आपका मन, आपका नौकर है, हाँ या न, आपने उसे अपना दुश्मन क्यूं बना लिया है? कड़वाहट, गुस्सा, नफरत, कि ये सभी वो जहर हैं जिन्हें पीते आप हैं, और उम्मीद करते हैं कि कोई और मर जाए, जीवन ऐसे काम नहीं करता. इसके बारे में कुछ कीजिए, दुनिया में जाने से पहले इसे ठीक कीजिए. एक बार, शंकरन पिल्ले को, आप किसी की बिमारी पर हस रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं. शंकरन पिल्ले को स्थाई टीबी हो गई, ट्यूबर कलोसिस, तो वो डॉक्टर के पास गया, वो बिमार तो काफी समय से था, लेकिन परेशानी बढ़ गई तो वो गया. डॉक्टर ने एक्सरे लिया और देखा कि फेंफरों में बड़े छेत थे, वे बोले, आपको इसी वक्त अस्पताल में भरती होना होगा. एक छोटी सी सरजरी करनी पड़ीगी और आपको कम से कम छे महीने अस्पताल में रहना होगा, और पचास हजार डॉलर का खर्चा होगा. शंकरन पिल्ले बोले नए, बिलकुल नए. पचास हजार तो मेरे पास बिलकुल नहीं. छे महीने बिलकुल नहीं. मैं आपको सौ डॉलर दे सकता हूँ, अब क्या कर सकते हैं? अभी. डॉक्टर ने उसकी तरफ देखा, एक्सरे की तरफ देखा, उनको देखा, फिर एक्सरे को देखा और बोले, सौ डॉलर में मैं आपका एक्सरे ठीक कर सकता हूँ. हो सकता है कि आपने अपने सिस्टम में शारीर एक नुकसान पहुँचाया हूँ, आपको बीमारी हूँ. जो आपके विचारों की वज़े से हूँ, ऐसा बिलकुल संभव है. क्यूंकि आप मनों देहिक हैं, जो मन में होता है, वो हर हाल में शरीर में भी होता है. लेकिन जब नुकसान शरीर में प्रकट हो जाता है, तो उसे विचारों से दूर करने की कोशिश बस सोच ही हो सकती है. मैं ये नहीं कह रहा कि ये संभव नहीं है, लेकिन आपके बास सिर्फ एक जीवन है, इसलिए ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहिए. आप विचारों की प्रक्रिया की भी मदद लेना चाहेंगे. लेकिन, नहीं, मैं बस बैटकर इसे विचारों से मिटा दूँगा. आप शायद विचारों से खुद को मिटा दें. इसलिए ऐसी कोशिशें मत कीजिए. बीमारी हो या सेहत, रोग हो या निरोग, आपको अपने मन में उथल-फुथल करने की कोई ज़रुवत नहीं है. आपको इस जीव को पीड़ा देने की कोई ज़रुवत नहीं है. बीमारी होगी या नहीं होगी, ये बात की बात है. लेकिन आपको इस जीव को दुख देने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं क्यूंकि एक तरह से ये एक बेबस जीव है देखिए अगर मैं आपके पीछे एक गरम लोही की छड़ी लेकर भागू तो आप भागने की कोशिश करेंगे आप मदद मांगेंगे आप ये सभी चीज़ें कर सकते हैं लेकिन मान लीजे आप एक लोही की छड़ी इसमें डालने लगें तो ये कहां भागेगा अगर आप बच्चे भी हैं तो भी आप कुछ सुरक्षा करेंगे हां पांच-छे साल का बच्चा भी कुछ सुरक्षा करता है पर यहां कोई सुरक्षा नहीं है आप इसके साथ जो भी बखवास करते हैं इसे बस उससे गुजरना पड़ता है बचना असंभव है तो ये अंदर फसे एक भृून को दुख देने की तरह है आप उसे मारने लगें बिल्कुल वैसा ही है हां? सबसे भयंकर दुख देने का तरीका सबसे भयंकर यातना खुद को दुख देना है क्यूंकि ये पूरी तरह से बेबस जीव है बाकी सभी चाहे वो जितने भी बेबस हों वो अपनी कुछ न कुछ सुरक्षा करते हैं है न? हां? अगर आप नींद में हों तो सबसे कमजोर इंसान भी आपको दर्द दे सकता है हां या न? ऐसा होता है न? कोई कमजोर है आप उन्हें परिशान करते रहे एक दिन आप सो रहे थे तो उन्हें बदला ले लिया वो कुछ कर सकते हैं सबसे कमजोर इंसान भी, एक बच्चा भी आपको कुछ कर सकता है, लेकिन ये बिलकुल बेबस है, तो आपको इसे परिशान करने की कोई जरुद नहीं है, चाहे आपको कोई बीमारी हो या ना हो, अगर आपको बीमारी हो चुकी है, अगर आप उस थिती में आ चुके हैं, कि आपने सिस्टम को नुकसान पहुंचा लिया है, तो बहतर होगा कि हर संभव तरीके से उसका समाधान किया जाए, हाँ, आपको अपनी बकवास हर हाल में रोक देनी चाहिए, लेकिन अगर सिस्टम को दवाओं, सर्जरी और अन्य चीज़ों की जरूत है, तो वो सब किया ज आना चाहिए, बस विचारों से उसे ठीक करने की कोशिश, क्यूंकि आप उसे मन के द्वारा लेकर आये थे, तो ऐसा मत सोचिए कि आप इसे मन के द्वारा मिटा सकते हैं, संभव है, मैं ये नहीं कह रहा कि हो ही नहीं सकता, मैं 100% ना नहीं कह सकता, ये संभव है, लेकिन आप ऐसी कोशिशे मत कीजिए, क्यूंकि हो सकता है आप खुद को मिटा लें। एक सीमा पार हो जाने के बाद, कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है, ना। हाँ, आपके डॉक्टर भी एक स्थिती के बाद हार मान लेते हैं, हाँ, एक मात्र लोग जो हार नहीं मानते, वो हैं बीमा पॉलिसी वाले, बाकी सभी किसी स्थिती के बाद हार मान लेते हैं, सिर्फ इंशोरंस वाले हार नहीं मानना चाहते हैं, क्यूंकि वो आप जानते है मन को जीवन में मददगार बनाना हर हाल में आपका काम है आपका मन इस जीवन का मददगार होना चाहिए है कि ने? उसे जीवन की मदद करनी चाहिए आखिरकार मन आपका नौकर है हाँ या ना? आपने उसे अपना दुश्मन क्यों बना लिया है? अगर आप ये नहीं जानते कि आपके लिए काम करने वाले लोगों से कैसा व्यवार करें तो वो आपके दुश्मन बन जाएंगे इस बारे में कोई गलत फहमी मत रखिए इस बारे में कोई शंका मत रखिए अगर आप अपने बच्चों से ठीक व्यवार ना करें तो वो आपके दुश्मन बन जाएंगे आपको कोई शक है? नई वो मेरा बेटा है वो ऐसा नहीं करेगा कोई शक मत रखिए वो ऐसा करेगा अगर आप ठीक व्यवार ना करें तो वो आपका दुश्मन बन जाएगा, हाँ या ना, हाँ या ना, जीवन ऐसा ही है, अब आपका मन, जो इतनी शक्तिशाली, खूबसूरत और जादूवी चीज है, आपका दुश्मन क्यों बन गया है, हमें ये चीज समझनी होगी, चाहे आपको कोई बीमारी हो या होने वा जो भी हो, अब ये समझने का समय आ गया है, है की नहीं, हम्? आपको समय बरबाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि विचारों से बीमारियां करवाना और विचारों से उन्हें दूर करना, ये कोई मजाक नहीं है, इसमें जीवन खर्च होता है, जब बीमारी हो जाती है, तो व आप अस्पताल की लाइन में बैठे होंगे, हाँ या न, ये कोई मजाक नहीं है, ये मजाक नहीं है, उस थिती में पहुंचे बिना, आप नहीं समझते कि वो कितनी बुरी है, आप सभी, चाहे आप जितने भी स्वस्थ हों, हर महीने, अपने शहर के एक बड़े अस्पताल में जाएं, आपको वाकई में जाना चाहिए, आपको जाकर देखना चाहिए, किसी घटिया मजे के लिए नहीं, बलकि ये जानने के लिए, कि इनसान को क्या-क्या हो सकता है, बस छोटी-छोटी गलतियां, उन्होंने कोई बड़ा गुना नहीं किया, वो बस हर दिन अपने घुसकर, समस्या खड़ी कर सकता है, किसे पता है, हाँ, आपने हर चीज ठीक से की, कोई फरक नहीं पड़ता, आप हवाई जहाज में ये सोचकर चड़े की सभी लोग हैं, लेकिन आपको स्वाइन फ्लू हो गया, वहाँ एक स्वाइन था, आप नहीं जानते, आप हर चीज ठीक से करें, तब भी लाखो समस्या हैं, है की नहीं, हाँ, जीवन की प्रकृती ऐसी ही है, कि अगर आप दूध पियें, तब भी वो जहर बन सकता है, पर अगर आप जहर पीकर अच्छे से जीना चाहें, तो मेरी शुब काम नाए, मैं ये ही कह सकता हूँ, है की नहीं, आप सबसे अच्छी चीजें खाईए, तो वो भी जहर बन सकते हैं, आप जहर खाकर अच्छे से जीना चाहते हैं, मैं बस शुब काम ना दे सकता हूँ, क्यूंकि ऐसे इंसान के लिए कोई रास्ता नहीं है, है न, आप जहर बना रहे हैं, और अच्छे से जीने की भी उमी आपके लिए फाइदेमन नहीं होगा, वो आपको निगल लेगा, तो कृपया अपने मन को सीधा रखिये, उसे आपके लिए काम करना चाहिए, उसे आपके लिए सुन्दर चीजें करनी चाहिए, ना कि बेकार की चीजें, आपका मन बेकार की चीजें क्यूं कर रहा है, तो मैं उसे जहिल नहीं सकता, मैं उसे जहिल नहीं सकता अगर मैं कड़वाहट पैदा करूँ कड़वाहट, गुसा, नफरत ये सभी वो जहर हैं, जिन्हें पीते आप हैं और उमीद करते हैं कि कोई और मर जाए जीवन ऐसे काम नहीं करता अगर आप जहर पीएंगे, तो सिर्फ आप मरेंगे कोई और नहीं मरेगा मुझे उससे नफरत है, मैं चाहता हूँ वो मर जाए, सिर्फ आप मरेंगे वो नहीं मरेंगी है ना आप जहर पीते हैं और किसी और के मरने की अगर आपका मन ही आपके खिलाफ काम कर रहा है, तो सबसे पहली चीज आप ये कीजी, आप जो भी चीजे कर रहे हैं, उनसे ब्रेक लीजे, चाहे आप जो भी कर रहे हैं, आप समझे, अपना काम, अपना परिवार, अपनी बकवास, हर चीज से ब्रेक लीजे और एक उचित स अगर आप चाहते हैं, तो यहां आ सकते हैं, या फिर भारत में या कहीं और जाएए, जो भी आपके लिए अच्छी हो, पर इसके लिए कुछ कीजिये, दुनिया में जाने से पहले इसे ठीक कीजिये, है न? तो एक जगा बैठ कर देखिए कि आप इसके बारे में क्या कर सकते क्योंकि जब आप दुनिया में रहते हैं तो या तो आपको अपने लिए कुछ अच्छा करना चाहिए या फिर अपने आसपास के दस लोगों के लिए या तो आप खुद को वाकई आनंदित और जीवन्त रखे और दूसरों की परवा मत कीजिए उससे फरक नहीं पड़ता कम से कम आप तो आनंदित हैं ये ठीक है या आप अपने आसपास किसी के लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं तो भी ठीक है कोई भी इनसान जो ना तो खुद के लिए कुछ अच्छा कर रहा है ना ही किसी और के लिए उसे खुद को इंसान कहने का वाकई कोई हक नहीं है, है ना? प्रकृती ने इतनी बुद्धी और जागरुकता आपके अंदर डाली है, है कि ने? हाँ? शायद आप दुनिया में कोई महान काम नहीं कर सकते हैं, उससे फरक नहीं पड़ता कम से कम धर्ती पर प्रेम से रहिए, उतना तो आप कर सकते हैं, है न? शायद आप पूरी दुनिया की सेवा नहीं कर सकते, उससे फरक नहीं पड़ता कम से कम आनंद में रहिए अगर आप आनंद में जीते हैं, तो अचानक से आपको पूरी दुनिया खुबसूरत लगने लगेगी जैसे ही सारी दुनिया खुबसूरत लगेगी, आप स्वभाविक रूप से हर चीज को एक प्रेम भरी नजर से देखेंगे ये स्वभाविक प्रक्रिया है क्या ऐसा है? अगर आप बहुत आनंद में यहां से गुजरेंगे, तो आप जिस भी चीज को देखेंगे, वो बहुत सुन्दर लगेगी जब आपको हर चीज सुन्दर लगती है, तो आप स्वभाविक रूप से हर चीज को प्रेम से देखते हैं आप पर दिव्यक्रिपा है, बस यही करना है और अगर आप वैसे नहीं है, तो क्या आपको इसी वक्त कुछ समय निकाल कर खुद पर काम नहीं करना चाहिए? नहीं, नहीं, मैं कुछ महत्वपूर्ण कर रहा हूँ, आप कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं कर रहे हैं क्यूंकि जो भी आप करेंगे, उसमें आप खुद को ही व्यक्त करेंगे, है न? आपके मूर्खता पूर्ण अच्छे एरादे व्यक्त नहीं होंगे, आप जो हैं वो ही आपके हर काम में व्यक्त होगा अगर आपके दिमाग में जहर है, तो अच्छे एरादों से अब दुनिया में जहर गोल देंगे दुनिया में यही हो रहा है दुनिया में ज्यादा विनाश अच्छे एरादों से हो रहा है ना कि बुरे एरादों से, है की नहीं? 1934 में एडॉल्फ हिटलर ने हैंबर्ग में एक भाशन दिया जिसमें उसने कहा मैं अपने पूर्वजों का कर्तव यने भा रहा हूं जब उससे ये पूछा गया कि वो लोगों को पकड़ कर गैस में क्यों भेज रहा है और मैं चाहता हूं कि आप समझें वो जूट नहीं बोल रहा था उसे पक्का यकीन था और यही सबसे भयंकर चीज है वो जूटा नहीं है उसे अपने काम पर पक्का यकीन था यही उसे ताकत देती थी थोड़े से समय में जिस तरह से उसने पूरे देश को संगठित किया और सभी को उस चीज में विश्वास दिलाया जिसमें उसे विश्वास था ये सरल संगठन नहीं है जबरदस संगठन है, है न? क्यूंकि उस इंसान को 100% यकीन था उसे यकीन था कि वो सबसे अच्छी चीज कर रहा है जो दुनिया में की जा सकती है तो आपके अच्छे रादों से दुनिया में भला नहीं होगा आप खुद कैसे हैं? और आप जैसे हैं वो सिर्फ तभी बदलेगा जब आप उठते, बैठते, चलते और सांस लेते हुए आनंदित रहेंगे अगर आप ये काम नहीं कर सकते तो बाकी के सारे काम जहर होंगे, आप चाहे जो भी करें जब आप अपने अंदर खुश हैं सिर्फ तभी आप अपने आसपास की हर चीज के बारे में अच्छा महसूस करते हैं जब आप हर चीज के बारे में अच्छा महसूस करते हैं तब आप अपने आसपास के जीवन को समझते हैं और मूल्य देते हैं वरना इससे फरक नहीं पड़ता कि आपके अंदर कितनी नौतिकता है, आपको कितने गरंथ याद हैं, आप सबसे भयंकर चीज़ें करने के तरीके ढून लेंगे. तो सबसे पहला काम, इनसान की सबसे बुनियादी जिम्मेदारी ये है, कि वो यहाँ कैसे बैठा है, क्या आप यहाँ आनंदित होकर बैठे हैं, क्या यहाँ बैठे हुए आप में कोई दुख तयार हो रहा है, ये वो सबसे जरूरी चीज़ है, जिसका आपको ध्यान रखना है, इसके बाद आती है बाकी की हर चीज़, क्योंकि वरना कोई भी चीज़ वाकई काम नहीं करेगी, प्लीज देखिए, जब भी आप बहुत दुखी होते हैं, तो हमेशा ये विचार आता है, कि आपको मर जाना चाहिए, आप वैसा नहीं करते, लेकिन विचार आता है, है है ना, हाँ या ना, ऐसा कीजिए, 24 घंटे दुखी रहे, आप हमेशा टीवी या किताब या दोस्तों के साथ अपना मनुरंजन कर लेते हैं, ऐसा मत कीजिए, 24 घंटे बस दुखी रहे, 24 घंटों में आपको गंभीर विचार आएंगे, कि आप मरना चाहते हैं, ये तैय है क्योंकि कोई भी कुछ मिनिट से ज्यादा दुख नहीं जहल सकता, कुछ मिनिट से ज्यादा होने पर आपको कोई और चीज चाहिए, वरना आप पागल हो जाएंगे हैं ना, ये समझना कि दुख कारगर नहीं होता, ये अपना जीवन चलाने का तरीका नहीं है, आपके जी जीवन में चाहे जो कुछ हो रहा हूं शायद आप हर चीज कार में पैक करके ही सत्संग में आए हूं और आपके पास घरी नहों हो सकता है अगर आप मिशिगन से हों तो आपने ठीक है आपने शायद कुछ और हो जीवन में कई चीजे हो सकती है चाहे जो भी हो आप अपने जन्म के समय से अभी बेहतर है TVs आपके पास कुछ नहीं था अब कम से कम कुछ तो है तो आपको फाइदा ही हुआ है जीवन की सुन्दर्ता देखिए आप बिलकुल खाली हाथ है थे चाहे जो भी हो रहा हो आप फाइदे में ही है नुकसान में नहीं है इसलिए आप शिकायत नहीं कर सकते हम? है की नहीं? तो अपनी बीमारी को विचारों से मिटाने की कोशिश ना करें अपने दुखों को विचारों से मिटाएं हम? अगर आपके दुख मिट गए तो बीमारी हो या सेहत हम देख लेंगे